तो वेलकम बैक गाईज टू आवर चैनल फैक्ट किडा दा फैक्ट गुरू जी तो लेट्स स्टार्ट आपने बहुत सी बाहर यह अजूम क्या होगा कि जब आपका दाथ हिलता है या उसमें दर्द होता है तो उसके साथ साथ आपके ब्रेन में भी दर्द होता है यह क्यों होता है आप इस फोटो को देखकर यह सबन सकते हो कैसे हमारे तीत खीन से हमारे ब्रेन से जुड़ी होती है तो जब हमारे दाथ में दर्द होता है तो हमारे ब्रेन को भी यह दर्द महसूस होता है अगर आप अपने जीवन में मुश्क्यूटोज मच्छों से परेशान हो चुके हैं तो आप अपने घर में चमगादड को ला सकते हैं बैट्स एक रात में 3000 इंसेक्ट्स को खा सकती है एक चमगादड आपको 3000 मच्छों से छुटकरा दिला सकता है एक बार ट्राई करके जरूर देखना फैक्ट नमबर 6 1880 में थाइलेंड की रानी सुननंदा कुमारी रतना की मिरित्यू पानी में डूबने के करन हो गई और उनके नोकर उन्हें डूबता हुआ देखती रही उन्होंने उन्हें बचाने की कोशिस नहीं की क्योंकि उस समय किसी भी नोकर को रानी को छोने की जरत नहीं थी इसलिए नोकरों ने अपनी रानी को नहीं बचाया जिस करन रानी की पानी में डूबने के करन मिरित्यू हो गई क्या आपको पता है कि T20 वर्ल्ड कप के इतिहास में महिंदर सिंग धोनी सबसे ज़्यादा स्टंपिंग करने वाले विकिट कीपर है यह हमारे लिए एक गर्व की बात है फैक्ट नंबर फॉर हाल ही में उत्ता प्रदेश में हुई पीट की परिक्षा के लिए बहुत से विद्यारतियों को सफर के समय बहुत सी समझ्याओं का सामना करना पड़ा आप इस फोटो से अंदजा लगा सकते हो कि ट्रेन के इस कोच में मात्र 72 सीट से एविलेबल है बट इस कोच में 800 विद्यारतियों सफर कर रही थे इस बात से आप अंदजा लगा सकते हो कि हमारे देश में एजुकेशन सिस्टम कैसा है फैक्ट नंबर फ्री इस फोटो में आप चांद के 48 डिफरेंट कलर्स को देख सकते हो जो कि नासा के द्वारा कैप्चर किये गए है इन फोटोस को कलेक्ट करने में नासा को 10 साल का समय लगा क्या आपने अपनी जिन्दकी में कभी चांद के इतने कलर देखे हैं रात के समय आसमान में फैक्ट नमबर टू आपने अपने लाइफ में बहुत से डिजाइन के चैस देखे होंगे बट क्या आपने कभी वर्ल्ड का सबसे इसमुलेस्ट चैस देखा है इस फोटो में आप वर्ल्ड के सबसे इसमुलेस्ट चैस को देख सकते है जो की एक कोईन सिक्के से भी छोटा है यह हाथ के द्वारा बनाया गया है यह 8 x 8 mm का चैस है जो कि वर्ल्ड का सबसे छोटा चैस है इस चैस को आप खेल भी सकते हो फैक्ट नमबर वन क्या आपने कभी यह सोचा है कि अगर एक दिन के लिए भी अर्थ पर सुरज की रोशनी ना आए तो क्या होगा तो आपको हम बता दे कि अगर अर्थ पर एक दिन के लिए सुरिय की रोशनी ना आए तो कुछ ही घंटों में पूरी धरती बर्फ में जम जाएगी पूरी अर्थ पर वाइट शनो फैल जाएगी कुछ ही घंटों में सारे देश सारे समुद्र सारी नदिया बर्फ की तरह जम जाएगी अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि ऐसे मज़दार वीडियो हम हर दो दिन में लाते रहते हैं